You are a white elephant. No, I am not a black sheep. You know, he is a dark horse. Don't tell me your cock and bull story, okay? क्या आप लोग भी इस तरीके से idioms का यूज़ करना चाहते हैं? जी हाँ, आप लोग भी कर सकते हैं अगर आप इस सेशन को पूरा देखेंगे तभी। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आज का हमारा टॉपिक है idioms and phrases. Hello friends, study circle में आप सभी का स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक है idioms एंड फ्रेजेस जो कि एनिमल बेस्ड हैं। चलिए हम इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो ये रही आज की हमारी first idiom, a dark horse. Options are a hidden genius, unlucky person, secretly, anger. जल्दी से बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। जैसे कि सपोज हमारा एक फ्रेंड है जिसको हम ज़्यादा नहीं जानते पहचानते, हमें लगता है कि हाँ नॉर्मल है, एवरेज स्टूडेंट है, ठीक है, बट जब रिजल्ट आता है तब वो 90 स्कोर कर लेता है। तो हम क्या कहेंगे, अरे यार मैंने तो एक्सपेक्ट ही नहीं करा था कि इसके 90% आ जाएंगे, इसने कैसे कर दिया। तो हम उसके लिए क्या वर्ड यूज़ करेंगे, he is a dark horse means a hidden genius. जी हाँ बिल्कुल। चलिए इसी के साथ हम अपनी नेक्स्ट इडियम पे चलते हैं। A white elephant. Options are false story, quarrelsome life, eccentric person, costly but useless. जल्दी से बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। जैसा कि अभी मैंने यूज करा था, you are a white elephant means what? कोई चीज जब महंगी है, कोई चीज जब महंगी है पर क्या है, बेकार है। मतलब महंगी तो है पर किसी काम की ही नहीं है, है ना, यूजलेस है वो, तो वो क्या कहलाएगा, अ वाइट एलिफेंट। इसको हम पर्सन के लिए भी यूज कर सकते हैं एंड फॉर थिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं। That means costly and useless. A white elephant which means costly and useless. चलिए नेक्स्ट इडियम पे चलते हैं, कॉक एंड बुल स्टोरी। जल्दी से बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। Options are false story, unlucky person, full details, strict. जल्दी से बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। तो अभी कुछ देर पहले ही मैंने ये यूज करा था, don't tell me your cock and bull story means what. जैसे टीचर जब स्टूडेंट्स को होमवर्क देती है कि ये होमवर्क करके लाना, नेक्स्ट डे क्या करते हैं स्टूडेंट्स, मैम ऐसा हो गया, मैम मैं ये नहीं कर पाया, तो मैम पता है ऐसा हो गया था तो ऐसा नहीं हो पाया, इसलिए मैं होमवर्क नहीं कर पाया। इस तरीके से वो क्या बोलते हैं, कॉक एंड बुल स्टोरी, मतलब झूठी कहानियां बनाते रहते हैं, ऐसा हो गया, और मैम जो है फंस जाएंगे उनकी बातों में और डांटेंगी नहीं। इस तरीके से वो क्या करते हैं, कॉक एंड बुल स्टोरी बनाते हैं। That means what, a false story, ठीक है, झूठी कहानी सुनाना, that means cock and bull story. Don't tell me your cock and bull story, okay.
चलिए नेक्स्ट इडियम पे चलते हैं। A fish out of the water. Options are to become suspicious, uncomfortable situation, neat and clean, secretly. Suspicious मतलब होता है संदेह, संदेह होना, मतलब शक होना या संदेह होना, ठीक है। हमें बताना है fish out of the water. Suppose आपको कंप्यूटर पे बिठा दिया, दैट मीन्स कंप्यूटर चलाने बिठा दिया और बोला कि भाई एक्सेल चलाओ, एक्सेल पे आपको एक फाइल पूरी बनानी है, आपको पूरी डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंटेशन बनाना है, पूरा पावर पॉइंट में बनाना है या एम एस वर्ड पे बनाना है, ऐसा कुछ दे दिया आपको। भाई एम एस ऑफिस चलाने नहीं आता, आप पहली बार देख रहे हैं, है ना, मतलब वो सिचुएशन आपके लिए क्या है, अनकंफर्टेबल है, है ना। वो उस सिचुएशन में अगर आपको वही चीज़ आती होगी तो आप बिल्कुल फटाफट से जो है प्रेजेंटेशन फाइल बना देंगे, एक्सेल पे वर्क कर लेंगे, एम एस वर्ड पे वर्क कर लेंगे, है ना। जब वो आपके लिए सिचुएशन क्या रहेगी, कंफर्टेबल रहेगी। बट अभी इस वक्त आपको कुछ नहीं आता है तो ये आपके लिए क्या होगा, इस it's just like a fish out of the water. तो आपके लिए अगर कुछ इस तरीके की अनकंफर्टेबल सिचुएशन आए जिस जिस सिचुएशन में आप कंफर्टेबल नहीं है, तो आप कैसे यूज करेंगे, I felt like a fish out of the water, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number two, uncomfortable situation. चलिए आज की नेक्स्ट इडियम पे चलते हैं हम। स्मेल अ रैट, चूहे को सूंघना, यही होगा इसका मतलब नहीं। Options are reveal the secret, false story, joy and sorrow, to become suspicious. Smell अपन ऐसे है ना, अपन को जैसे ऐसे ऐसे अपन सूंघते हैं, मतलब क्या, अरे मतलब कुछ ना कुछ अपन को शक हो रहा है, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, है ना। तो टू बिकम सस्पिशियस मतलब शक होना या संदेह होना, है ना। तो हम क्या बोलेंगे, टू स्मेल अ रैट, जी हाँ, ठीक है। चलिए आज की नेक्स्ट इडियम पे चलते हैं हम। Rain cats and dogs. Options are be ruined, uncomfortable situation, raining heavily, unlucky person. जल्दी से बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। तो rain cats and dogs means what, अगर खूब तेज बारिश हो रही है, बिल्कुल रुकी ही नहीं रही है, बहुत तेज तेज एकदम इतनी तेज आवाज आ रही है बारिश होने की भी, बहुत तेज बारिश हो रही है, तो हम क्या बोलेंगे, rain cats and dogs use करेंगे, ठीक है। Option number three will be the correct answer, raining heavily. Okay, so this is our next idiom, a dog and cat, a cat and dog life. Options are a hidden genius, joy and sorrow, quarrelsome life, strict. जल्दी से बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। तो अभी हमने पढ़ा था a hidden genius, that is, इसे हम क्या बोलेंगे, अ डार्क हॉर्स, है ना। तो कैट एंड डॉग लाइफ का क्या होगा भाई, जिनकी, जिनका जीवन है ना बहुत लड़ते झगड़ते रहता है, मतलब पूरे टाइम जो है लड़ाई झगड़ा लड़ाई झगड़ा, तो मतलब झगड़ालू जीवन जिसका होता है उसको अपन बोलते हैं इसकी तो है ना एक कैट एंड डॉग लाइफ है, मतलब they lead a cat and dog life. Okay, तो क्या हो जाएगा, option number three will be the correct answer. Quarrelsome life means झगड़ालू, हम्म, झगड़ालू जीवन। ओके, झगड़ालू जीवन जिसका होता है उसके लिए हम क्या, क्या ईडियम यूज करेंगे, they lead a cat and dog life. ठीक है, चलिए नेक्स्ट ईडियम पे चलते हैं आज की हम। Let the cat out of the bag. भाई बैग में से कैट को निकाल के, कैट को निकाल दो, ये होगा क्या, है ना, ये होगा क्या, नहीं। इसका ईडियम का मतलब बताइए जल्दी से, क्या करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन are be ruined, readymade, reveal the secret, false story. जल्दी से बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। तो let the cat out of the bag का मतलब होगा किसी का रहस्य बता देना। जी हाँ, किसी का रहस्य बता देना मतलब किसी ने आपसे कुछ कहा और आपने क्या कर दिया, किसी का सीक्रेट बता दिया, means reveal the secret. Option number three will be the correct answer. Let the cat out of the bag means reveal the secret, किसी का सीक्रेट बता देना, किसी का रहस्य बता देना। चलिए नेक्स्ट ईडियम पे चलते हैं आज की। Go to dogs, what does it mean? Go to dogs, dog में जाओ, नहीं, idioms का मतलब अलग होता है। Options are be ruined, meaning और समरी, सीक्रेटली, ऑर्डिनरी पीपल। जल्दी से बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। तो इसका मतलब होगा, जल्दी से बताइए, कुछ मतलब बर्बाद हो, क्या होगा? रुइंड मतलब क्या होता है? बर्बाद। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल, अ, कोई पार्टनरशिप में काम कर रहा है या बिजनेस कर रहा है कोई पार्टनरशिप में, एक के पार्ट, एक, एक पार्टनर के हटने से क्या हो गया, वो बिजनेस जो है बर्बाद हो गया, मतलब that business went to, went to dogs. इस तरीके से हम सेंटेंस बना सकते हैं। वेंट क्यों लगाया मैंने, क्योंकि गो का क्या हो जाएगा, वेंट हो जाता है यहाँ पे, है ना। जब गो का हम चेंज करते हैं तो वेंट हो जाता है, मतलब उसका मतलब वही निकलेगा, वेंट टू डॉग्स या go to dogs means what, मतलब उसके जाने से क्या हो गया, वो बर्बाद हो गया, उसका बिजनेस क्या हो गया, बर्बाद हो गया। तो बी रुइंड मीन्स बर्बाद हो जाना, ठीक है। Go to dogs means what, be ruined. चलिए इसी के साथ हम आज की नेक्स्ट मीडियम ईडियम पे चलते हैं।
बेल द कैट, बिल्ली के गले में घंटी बांधना, है ना। तो जल्दी से बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन आर इसेंट्रिक पर्सन, जैसा कि अभी हमने पढ़ा, इसका मतलब क्या होगा? स्ट्रेंज। इसका मतलब क्या होगा? स्ट्रेंज पर्सन। स्ट्रेंज मतलब क्या होता है? अजीब सा पर्सन, मतलब बात बात पे सनक जाता है, है ना, या अजीब सा पर्सन, है ना। तो next option is to take first step at personal risk, अपनी रिस्क पे पहला कदम लेना। Good fortune come sooner or later, fortune मतलब भाग्य, ठीक है। Costly but useless, costly but useless तो अभी हमने पढ़ा, उसका था किसका ईडियम का मतलब है ये? अ वाइट एलिफेंट का, है ना। ये किसका है? अ वाइट एलिफेंट का। अभी हमें क्या बताना है? बेल द कैट मतलब अपनी रिस्क पर बिल्ली के गले में घंटी बांधना मतलब क्या होता है? अपनी रिस्क पर कोई कदम उठाना, ठीक है। कुछ भी हो सकता है, संकट भी आ सकता है, मतलब बड़े संकट का सामना करना। इसका मतलब क्या हो जाएगा? बड़े संकट का सामना करना। Option number two will be the correct answer, to take first step at personal risk. कोई भी प्रॉब्लम आ सकती है, अपने रिस्क पे काम करो, अपनी रिस्क पे करना, वो चीज क्या क्या कहलाती है? Bell the cat. Okay, next is queer fish. Queer fish, options are eccentric person, unlucky person, uncomfortable situation, neat and clean. जल्दी से बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। नीट एंड क्लीन का भी हमने पढ़ा था, मैंने बताया था स्पिक एंड स्पैन, ठीक है। अनकंफर्टेबल सिचुएशन, इसका क्या था? अनकंफर्टेबल सिचुएशन को हमने क्या बोला था? Means a fish out of the water. Okay, unlucky person means a black sheep. Option number one will be the correct answer. Queer fish मतलब अपन उसको बोल सकते हैं कोई एक अजीब सा हो, अगर कोई जैसे आपको कोई पर्सन बिल्कुल अजीब सा लगे कि उसका बिहेवियर एकदम अजीब सा है, या बात बात पे सनक जाता है, या, या मतलब कैसा थोड़ा सा अजीब सा लगे, मतलब उससे मिलने में आपको बहुत अजीब सा लगे, उसका बिहेवियर आपको क्या लगे, अजीब सा लगे, तो अपन उसको क्या बोल सकते हैं? शी और he is a queer fish. Okay, तो option number one will be the correct answer. Okay, आज की नेक्स्ट ईडियम पे चलते हैं। Every dog has its day, हर कुत्ते का दिन आता है। तो options are to waste one's effort, raining heavily, damage, good fortune come sooner or later. मतलब हर कुत्ते का दिन आता है, that is every dog has its day, मतलब सबका एक ना एक दिन आता है। अपन बोलते हैं ना कि ठीक है देख लेंगे, सबका एक ना एक दिन आता है ना, हर कुत्ते का दिन आता है। दैट मीन्स सबका एक ना एक दिन भाग्य खुलता है, कभी जल्दी तो कभी देर से, बट खुलता जरूर है। मतलब सूनर और लेटर, कभी जल्दी या कभी लेट, मतलब कभी देर से, बट खुलता जरूर है। तो good fortune comes sooner or later. Option number four will be the correct answer of this idiom. चलिए आज की नेक्स्ट ईडियम पे चलते हैं। अब ब्लैक शीप, अभी हमने कितनी बार पढ़ा, ब्लैक शीप का मतलब क्या होगा? Options are be ruined, Unlucky person, a hidden genius, false story. चलिए रिवाइज कर लेते हैं। बी र्यून का means what? Be ruined, ruined मतलब क्या होता है, जल्दी से बताइए। आपको क्या है, सब कुछ है ना रिवाइज करते हुए चलना है, ठीक है, सब कुछ रिवाइज करते हुए चलना है। जल्दी से बताइए बी र्यून्ड का मीनिंग क्या होगा? बर्बाद। र्यून्ड मतलब मैंने बताया था बर्बाद, मतलब किसी चीज का बर्बाद हो जाना या बर्बाद होना क्या कहलाएगा? बी र्यून्ड। उसका मीनिंग बताना है, वो किस ईडियम का मीनिंग है ये? गो टू डॉग्स का मीनिंग है। Unlucky person, a black sheep, yes, option number two will be the correct answer. A black sheep, a black sheep मतलब you are a black sheep, are you a black sheep? क्या आप ब्लैक शीप हो? क्या आप अनलकी पर्सन हो? No, I am not a black sheep, मैं अनलकी पर्सन नहीं हूँ, ठीक है। A hidden genius, dark horse, false story, false story किसका होगा? Cock and bull story. I I hope आप लोगों को साथ साथ ये idioms के मीनिंग्स और idioms याद होती जा रही होगी। और आपको क्या करना है, जो भी ईडियम मैंने आज आप लोग को बता रही हूँ या बताई, बताई है, उसके सेंटेंस, सेंटेंस बनाने हैं आपको, ठीक है, सेंटेंस बनाने हर एक ईडियम के, और आपको मुझे कमेंट बॉक्स पे सेंटेंस बना के सेंड करना है। ओके, नेक्स्ट ईडियम पे चलते हैं, फ्रॉम अ हॉर्स माउथ, घोड़े के मुंह से। भाई घोड़े के मुंह से क्या, घोड़े के मुंह से? Options are from a reliable source, completely, honest, very rapidly. Reliable मतलब होता है विश्वसनीय, मतलब जिस पर हम विश्वास कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा, फ्रॉम अ हॉर्स माउथ मतलब किसी विश्वसनीय, किसी विश्वसनीय से, है ना, कोई भी चीज प्राप्त करना किसी विश्वसनीय से, मतलब जिस पे हम विश्वास कर सकते हैं उससे कोई चीज का प्राप्त करना क्या कहलाएगा, from a horse mouth. For example, मुझे किसी के बारे में पता करना है, ठीक है, किसी के बारे में मुझे या किसी चीज के बारे में पता करना है, तो वो जो उस चीज के बारे में ज्यादा अच्छी तरीके से जानता हो, जिस पे हम विश्वास कर सकते हैं कि हाँ ये फेक मुझे नहीं बताएगा, रियल बताएगा, जो भी फैक्ट्स मुझे बताएगा रियल बताएगा, तो हम क्या बोलेंगे, from I get this information from a horse mouth. Means what, मैं, मुझे ये इंफॉर्मेशन मिली है एक विश्वसनीय स्रोत से, मतलब सोर्स से, ठीक है, जिस पे हम विश्वास कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से हम इस ईडियम का यूज कर सकते हैं। Next idiom is flog a dead horse. Options are in all directions, to waste one's effort, honest, dangerous. जल्दी से बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। तो इसका मतलब है flog a dead horse means किसी के प्रयास को बर्बाद करना, किसी के प्रयास को, मतलब किसी ने भी जितने भी एफर्ट्स लगाए हैं, इतने सारे एफर्ट्स लगाए और उसको क्या कर दो, बर्बाद। फॉर एग्जाम्पल, चलिए मैं मेरा एग्जाम्पल ले लेती हूँ। मैंने एक पीपीटी फाइल बनाई, भाई मैंने पीपीटी फाइल बनाई, मुझे घंटों लग गया बनाने में, और उसके बाद मैंने उसको सेव ही नहीं करा। It just like a flog a dead horse, है ना। ये क्या हो गया, मेरे एफर्ट्स कहाँ चले गए, बर्बाद हो गए, है ना। To waste one's effort will be the correct answer of flog and dead horse. आया समझ में? चलिए नेक्स्ट इडियम पे चलते हैं। इसी के साथ आज हमारी 15, आज हमने जो है 15 idioms पढ़ी हैं, आपको बताना है आउट ऑफ 15 कितना आप लोगों ने स्कोर किया, और हर इडियम के आपको सेंटेंस बना के बताने हैं, ठीक है। और इसके पहले की जो सेशन था इडियम को लेकर, अगर आप लोग ने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू, नेक्स्ट हम सेशन में मिलते हैं। Thank you.